नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे इस चैनल पर हृदयपूर्वक स्वागत है। मैं तेलंगाना से हूँ तो हम लोग वरलक्ष्मी व्रतम श्रावण के महीने में दूसरा शुक्रवार को करते हैं। तो पूर्णिमा, जो भी श्रावण के महीने में पूर्णिमा से पहले दूसरा शुक्रवार आता है ना तो उसी दूसरे शुक्रवार को हम लोग वरलक्ष्मी व्रतम करते हैं। तो लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं। तो इस तरह से हम लोग लक्ष्मी जी को तैयार करते हैं, साड़ी पहनाकर, एक नया साड़ी पहनाकर और गहने वगैरह लगाकर पूरी तरह से, अच्छी तरह से अपने मनपसंद साड़ी पहनाकर, फूलों से सजाकर, गहने, चूड़ियाँ माता जी को समर्पित कर कर इस तरह से हम लोग सजावट करते हैं और पूजा भी अच्छी तरह से करते हैं। तो इसके लिए ना हम लोग कलश स्थापना भी करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट में थोड़े से चावल लिए, उसमें थोड़ा सा कुमकुम हल्दी चढ़ाकर और एक चांदी का यहाँ पे मैंने लोटा लिया है, उसमें जल, एकदम शुद्ध जल भर के हल्दी कुमकुम डाल दिया है। थोड़ा चंदन अक्षत भी डालकर, एक फूल डालकर उस पर ना पाँच, उसमें पाँच आम के पत्तियाँ डालकर उस पर एक नारियल चढ़ाकर कलश स्थापित कर दिया है। और मैंने एक ब्लाउज पीस त्रिकोणे आकार में उस नारियल के ऊपर लगाकर अच्छे से गहनों से सजा दिया है। और चूड़ियाँ भी माता रानी को बहुत पसंद है ना, तो ये सब ना सुहागनों का पूजा है। जैसे आप लोग नॉर्थ इंडियंस करवा चौथ करते हैं ना, तो हम लोग यहाँ पे वरलक्ष्मी व्रतम करते हैं। तो चूड़ियाँ तो चूड़ियाँ जो भी माता जी का मतलब सुहागनों को पसंदीदा होता है ना, चूड़ियाँ, बिंदियाँ, तो ये सब ना अलंकारों जैसे हम लोग करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह हम लोग लक्ष्मी माता का अलंकार पूरा सजावट कर देते हैं। तो इस तरह से मैंने भी अच्छी तरह से सजावट करके और मैं यहाँ पे पूजा स्टार्ट कर रही हूँ। और यहाँ पे ना लक्ष्मी माता जी के पसंदीदा नौ प्रकार के नैवेद्य बनाया जाता है। तो वो उन्हें जो भी पसंद है मीठे में हम लोग नौ प्रकार के प्रसाद बना सकते हैं और नौ प्रकार के फलों से भी माता जी को हम नैवेद्य चढ़ा सकते हैं। हम लोग ना माता जी को नैवेद्य के साथ चना जो हम लोग एक रात मतलब पहले रात को ही भिगो कर रखते हैं और भीगा हुआ चना माता जी को बहुत पसंद है, तो उसी चने को हम लोग माता जी को अर्पित करते हैं। तो उसी प्रकार हम लोग माता जी को साड़ी पहले तो एक साड़ी, नया साड़ी लेते हैं, उसके ऊपर एक ब्लाउज़ और उसके ऊपर दो पान के पत्ते, दो सुपारी, दो खजूर और चूड़ियाँ, फूल और आ, मतलब भीगा हुआ चना। तो इन सबको माता जी को बहुत ही पसंदीदा चीज़ है ना, तो इसलिए माता जी को हम लोग सब लोग चढ़ाते हैं और उनको बोलते हैं कि माता जी हमसे यही हो पाया है, आप ज़रूर स्वीकार करिए और हम पर कृपा बनाए रखें। तो उनको ना हम लोग श्रद्धा से पूजा इस तरह से करते हैं। और शाम के वक्त आ, मतलब सात पाँच नौ या ग्यारह सुहागनों को बुलाकर उनकी पूजा बिल्कुल हम लोग लक्ष्मी की लक्ष्मी जी की पूजा किस तरह से करते हैं उनको भी लक्ष्मी के स्वरूप में मानकर उन्हें हल्दी कुमकुम से उनका भी अलंकरण करके उनको भी एक फूल समर्पित करके अगर हमारे पास हो तो ब्लाउज़ पीस भी उन्हें दे सकते हैं। नहीं है तो दो पान के पत्ते दो केले दो सुपारी एक फूल और भीगा हुआ चना और चूड़ी भी हम लोग दे सकते हैं और हल्दी कुमकुम भी पैकेट हमारी तरफ़ मिलते हैं। तो उन्हें भी उसमें रख कर एक कवर में पूरा सजा कर उन्हें देते हैं और उनके पैर छूकर आशीर्वाद लेते हैं। तो जो भी ऐसे सुहागन आते हैं ना हमारे घर में, पहले उनसे ऐसे ही उनके अलंकार करके हम लोग उनका आशीर्वाद देते हैं पैर छूकर। तो वो वो हम उन्हें मानते हैं कि वो लक्ष्मी स्वरूप ही हमारे घर पर पधारे हैं। तो इस तरह से हम लोग वरलक्ष्मी व्रतम करते हैं। आप सभी को पसंद आया तो ज़रूर लाइक एंड share करिए और पूरा दियों से सजाते हैं माता। आ, मतलब देखिए कितना सुंदर हमारा माता रानी बैठी हुई हैं। तो इनको ना पूरे इनके सामने दिए और हम लोग घी से भी दिए जला सकते हैं, तिल के तेल से भी दिए जला सकते हैं। तो जितने भी दिए जलाते हैं ना, उतना ही बहुत सुंदर अलंकार लगता है। तो अगर आपको पसंद आया तो ज़रूर लाइक एंड share कीजिए, subscribe ज़रूर करिए। हमारे यहाँ पे ना छोटी छोटी लड़कियों को भी हम लोग महालक्ष्मी का स्वरूप मानते हैं। तो ये है हमारे घर की महालक्ष्मी। तो ये हमारी बेटी है तो हमारी बेटी भी यहाँ पे हाँ पूजा कर रही है। तो हम इनका भी आशीर्वाद लेते हैं पैर छूकर, क्योंकि इन्हें भी हम लोग लक्ष्मी माता का स्वरूप मानते हैं। हम मिलेंगे अगले वीडियो पर। बाय।